आज का design भरमा पैटर्न पे है, जिसे हमने बहुत ही एलिगेंट तरीके से लगाया है। बहुत ही प्यारा ये design होने वाला है। इस तरह से आप तीन लाइन ले लें एंड उसके ऊपर स्केलप्स के design ले लें। स्केलप्स को हमें सेम साइज़ का रखना है, इसलिए फर्स्ट में ही आपको बहुत अच्छे से स्केलप्स उठाने हैं ताकि आप लास्ट तक इस तरह से स्केलप्स के साइज़ को लेते चलें। इसमें design अगर बनाते हैं तो ये इस तरह से एंडिंग बेल्ट का design उठाना है। आप एंडिंग बेल्ट का ये design उठाएंगे तो उसमें आपको क्या करना है, सीधी लाइन लेना और नीचे की तरफ स्प्रेड करना है लाइक this. इस तरह से मैं आपको नीचे की तरफ स्प्रेड करते जाना है ताकि ये बहुत अच्छे से बन पाए। और बीच में जो हमने रेफरेंस लाइन ली है वहीं तक हमको जाना है, उसका क्रॉस नहीं करना है, ठीक है। थिक लाइन आपने बनाई, थिक लाइन से हमने उसे कवर किया। याद रहे जो एंडिंग बेल्ट के अंदर हमने design बनाई है उसमें आपको बिल्कुल शार्पली काम करना है, बिल्कुल लाइट हाथों से आपको उसमें बनाना है और बहुत क्लियर वो चीज़ें दिखना चाहिए। इस तरह से स्केलप्स के साइज़ को ले लेंगे ताकि सारी चीज़ें बैलेंस हो जाए। हम अगर बिना स्केलप्स के ये design कवर करते हैं तो कहीं ना कहीं हमारे design में फिनिशिंग नहीं दिख पाती, इसलिए लाइन और स्केलप्स को हमें साथ में लेके चलना होता है।
बहुत सी बार हम अलग-अलग साइज़ के स्कैलप्स नहीं बना पाते।
इसलिए हमने जो फर्स्ट साइज़ रखी है स्केलप्स की, उसे ही अगर आप कंटिन्यू करते हैं तो आपकी design काफ़ी अच्छी दिख सकती है। अगर आप साइजेस चेंज करना चाहते हैं तो उसकी आपको अच्छे से प्रैक्टिस करनी पड़ेगी ताकि आप हर तरह से चीज़ों को मैनेज कर पाएँ। ऊपर एंडिंग बेल्ट का design देना है। एंडिंग बेल्ट का design जो आप देते हैं वो आपको बेल्ट के बना देने के बाद ही दे देना है ताकि कोई भी दिक्कत आपको फेस ना करना पड़े। पूरा design बनने के बाद अगर आप एंडिंग बेल्ट का design लेने जाते हैं वो आपके हाथ से या फिर सामने वाले के हाथ को बैलेंस नहीं करने की वजह से बिगड़ जाता है, जिसकी वजह से वो पूरा design आपको अच्छा नहीं लग पाता और कहीं ना कहीं design के बिगड़ जाने से हमें भी वो सेटिस्फेक्शन design में नहीं मिल पाता।
तो
तो इसलिए हमें उसे पहले ही कंप्लीट कर देना है ताकि ये चीज़ से हम फ्री हो जाए और काफ़ी अच्छे से हम उसके एंडिंग design को दे पाए। और जितना अट्रैक्टिव एंडिंग का design लगता है वो ही आपके काम को और अच्छा बनाता है। ऊपर की तरफ मैंने लीफ के design लिए हैं जिसमें मैंने डॉट लगा के लाइन का ध्यान रखते हुए ये design लिया है। जैसे लाइन बना के मैंने डॉट लगाया है और स्प्रेड कर दिया है। इस तरह से आपको लाइन को ध्यान में रख के ही लीफ का design को बनाना है। ये जो मैंने हाफ सर्कल का शेप लिया है ये मैंने बहुत ही छोटा लिया है, आप देख सकते हैं, ताकि ये ज़्यादा कवर ना करे design को। आप भी इस तरह से ही लें ताकि आप छोटे-छोटे पार्ट में काफ़ी अच्छा वर्क कर पाए और ज़्यादा से ज़्यादा design सामने वाले के हाथ में बना पाए। अगर आप ऐसा करते हैं तो वो design भी और खूबसूरत लगने लगेगी और आपके design में भी बारीकी और एक सुंदरता आपको देखने को मिल जाएगी।
Then thick line लेने के बाद आपको नॉर्मल दो लाइन लेनी है एंड फर्स्ट में जैसे मैंने स्केलअप्स बनाए थे सेम वैसे ही मैं स्केलअप्स बना दूंगी। अब मैंने लीफ के डिज़ाइन को स्टार्ट किया है। लीफ के डिज़ाइन के लिए मैंने ये चीज़ का ध्यान रखा है कि मैं हर चीज़ को एक जैसा बनाऊं। लाइन डॉट एंड प्रेशर वाला ही स्टेप मैंने फॉलो किया है और लीफ के डिज़ाइन को मैंने कंप्लीट किया है। मैंने एक डायरेक्शन पहले लीफ के डिज़ाइन का कंप्लीट किया, देन फिर दूसरे डायरेक्शन पे आई ताकि मेरी कोई भी गड़बड़ इसमें ना हो। देन फिर आपको सी शेप वाली ये design बनानी है। इसमें ध्यान रहे जो तीखा पॉइंट आ रहा है उसे आपको प्रॉपरली दिखाना है ताकि ये अच्छा लगे। ये design अगर वो शार्पनेस नहीं दिखेगी तो ये अच्छा नहीं लगेगा। वो पॉइंट दिखना बहुत ज़रूरी है जो सी के एंड में आ रहा है। इस design को लाइन के साथ कवर करके आपको इसको कंप्लीट करना है। लाइनें मैंने तीन ली है ताकि कोई भी चीज़ें आपको मिक्स होती हुई ना दिखे। स्केलअप्स के design को मैंने बनाया है, जैसे मैं हर बार बनाती हूँ मैं वही स्टेप को फॉलो कर रही हूँ और उसको कंप्लीट कर रही हूँ। आप देख सकते हैं मैंने स्केलअप्स के जो design है वो बहुत ही बारीकी से दिख रहे हैं, तो आप कोशिश करें इस चीज़ को आप फॉलो कर पाएँ। यहाँ पे जो बची हुई जगह है वहाँ पे आपको फिलिंग करना है, जो बिल्कुल लाइटली आपको हाथों से करना है। और जैसा कि मैंने आपको कहा, फिलिंग करते वक्त वो पॉइंट पे आपको Mehandi नहीं लगानी है जिसको हमें शार्प दिखाना है। आपको इस तरह से रेफरेंस लाइन ले लेना है एंड फिर आपको उसमें अपोजिट डायरेक्शन में लाइन लेके इस तरह से चेक्स के design को बना देना है। इसमें आपको लाइन लेना है, प्रेशर देना है, लाइन लेना है, प्रेशर देना है। लाइन वाले जो कॉन्सेप्ट से अगर आप ये बनाएंगे तो ये आपसे काफ़ी जल्दी बन जाएगी। लाइन बनाना है और डॉट लेना है, ठीक है, लाइन बनाना है, प्रेशर लेना है। अगर इस तरह से आप बनाएंगे तो ये बहुत अच्छे से बन जाएगी। जहाँ क्रॉस हो रहा है वहाँ पे लाइन लेना है और बाकी जगह आपको डॉट लगाना है। अगर धीरे-धीरे कोशिश करेंगे तो ये बेस्ट design है और लगता है कि बहुत सुंदर है। बिल्कुल आपको एक आपके design में एक अलग ही जान ले आता है ये design, तो इसे आप कोशिश ज़रूर करें। सीधी लाइन लेना है। अभी हमने एक कर्व पे लाइन ली थी इसके पहले, अब हमने थोड़ा सा पार्टीशन कर लिया है। पाम का design है इसलिए हमें थोड़ा सा design में पार्टीशन करना पड़ेगा। हथेली बहुत अच्छी बनानी है हमें। तो पार्टीशन करने के बाद हमने इसमें तीन लाइन ली है, चार लाइन ली है एंड स्केलअप्स लिए है ताकि ये चीज़ हम पार्टीशन करने में कोई भी चीज़ को मिक्स ना करें। इस चीज़ के लिए हमने ये स्टेप को फॉलो किया है। जैसे कि मैं आपको बोलती हूँ, लाइन और स्केलअप से आपके जो design में गेप है वो काफ़ी अच्छे से दिखने लग जाती है, तो आपको ये स्टेप फॉलो करनी है। देन यहाँ पे मैंने तीन फ्लावर का बंच बनाया है, आप भी इसी साइज़ पे बनाएं, साइजेस छोटी ना करें और लीफ भी आप इसी तरह से बनाएं। याद रखें design ज़्यादा होगी तो चलेगा पर फिलिंग वर्क ज़्यादा नहीं होना चाहिए, तो इसलिए हमने हर जगह design ली। हमें इसमें फिलिंग वर्क करना स्टार्ट करना है। जितनी जगह बची है उसमें Mehandi फिल कर देना है। बहुत आराम से करना है, Mehandi अंदर की तरफ design में नहीं जानी चाहिए, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। ये बहुत अच्छे से, अ, जो हाईलाइट design है ये काफ़ी अच्छा दिखने वाला है। जिस हिसाब से मैंने design ली है और मैंने फिलिंग की है वो परफेक्ट है। आप भी कोशिश करें कि आपकी भी फिलिंग वर्क कुछ इस तरह से ही हो।
इसका एक लाइन ले लिया है ताकि ये कंप्लीट design लगे। एंड थिक लाइन लेने के बाद एक नॉर्मल लाइन लेके स्केलप्स ले लिए हैं ताकि थोड़ा सा गेप हम उसमें दिखा पाएँ। स्केलप्स देने के बाद लीफ के design को उठा लेना है ताकि वो एक अच्छा लुक दे पाए। मेरे को लीफ काफ़ी पसंद है इसलिए मैं बार बार लीफ के design ले लेती हूँ। <laughs> इसमें आपको वापस से नीचे जो आपने लिया है स्केलप्स स्केलप्स जो बड़े वाले लिए थे आपने कंगूरे के design, आपको वो ले लेना है जैसा मैंने नीचे बनाया है। मैंने ये design इसलिए बनाया है ताकि थोड़ा एक सिमिलरिटी दिखे और ये थोड़ा सा जो लुक है थोड़ा चेंज हो जाए, इसलिए हमने ये चीज़ ली है। तो इस तरह से आपको ले लेना है और फिर जो चेक्स वर्क करके आपको फिंगर design कंप्लीट करनी है। इस तरह से अगर आप करेंगे तो आपका फिंगर design पूरा फिल हुआ हुआ दिखेगा। अगर आप उसे खाली छोड़ते हैं तो वो अच्छा नहीं लग पाएगा, कहीं ना कहीं वो अच्छा नहीं लगता है बहुत खाली खाली फिंगर design. तो इसलिए हमें भरमा फिंगर design उठाने की कोशिश करनी है ज़्यादा से ज़्यादा। जो बची हुई जगह है वहाँ पे स्पायरल ले लेना है, छोटे छोटे स्पायरल लेना है, सेम साइज़ क्या है इस चीज़ का ध्यान रखना है। स्पायरल की अगर साइजेस चेंज होती है तो आपकी फिनिशिंग वहाँ पे बिगड़ जाती है। इनमें जो design आप बनाते हैं इसमें आपको फीलिंग वर्क का जो design है वो काफ़ी अच्छा आपको फील करना होता है, सेम साइज़ के फीलिंग वर्क करने होते हैं ताकि कुछ भी ऐसा चेंज ना लगे design में। और फीलिंग वर्क सेम होने से आपके design में कहीं ना कहीं थर्टी परसेंट तक जो फिनिशिंग है वो बढ़ जाती है। तो हमें धीरे धीरे ही फिनिशिंग पे काम करना है, तो उसके लिए हमें हर चीज़ को लेके चलना होगा। इस तरह से मैंने चेक्स के design को ड्रॉ कर लिया है, आप देख सकते हैं रेफरेंस लाइन ली है। उसके बाद मैं छोटी छोटी लीफ का design इस पर ले रही हूँ। इसमें मैंने लीफ का ज़्यादा यूज़ किया है, बहुत बारीकी से मैंने इसमें लीफ ली है। आप देख सकते हैं मैंने बड़ी साइज़ की, छोटी साइज़ की और मीडियम साइज़ की हर तरह से मैंने लीफ के design को बहुत अच्छे से यूज़ किया है। इस design में आपका प्रेशर कंट्रोल का जो प्रैक्टिस है वो काफ़ी अच्छा हो जाएगा, क्योंकि एक बारीक काम करने के बाद मोटा काम करना और फिर आपको वापस से जो बारीक काम करना, तो इस तरह से आप अगर इसे ट्राई करते हैं तो ये काफ़ी अच्छा design है और बहुत एलिगेंट सा लगता है। इस तरह से हम बारीक बारीक से लीफ के design उठाएंगे। आप देख सकते हैं मैं लाइन ले रही हूँ, बहुत छोटा सा डॉट बना रही हूँ और स्प्रेड कर रही हूँ। बहुत छोटा सा डॉट है और स्प्रेड किया है। इस तरह से आप इस चीज़ को बहुत अच्छे से कर पाएंगे। अगर आप इस स्टेप को फॉलो करते हैं तो धीरे-धीरे हो जाएगा। जो छोटी सी हमें लाइन बनानी है वहाँ पे अगर डॉट आ रहा है तो उस चीज़ को हमें कैसे कवर करना है मैं आपको वो समझा देती हूँ, क्योंकि ये एक कॉमन मिस्टेक है जो होती है। आप जब बनाने जाते हैं तब एक छोटा सा जो छोटी सी लाइन बनानी होती है उसमें भी अगर डॉट आ जाता है तो बचा क्या, जितना डॉट वहाँ आ रहा है उतना तो हमको यहाँ पे लीफ बनाना ही है, राइट।
और उसके लिए हमें क्या करना है कि हमें जो पॉइंट है उस पर हमने प्रेशर दिया है तो हमें सबसे पहले जहाँ हमें लीफ बनानी है वहीं पे रखते हुए प्रेशर नहीं देना है, मतलब वहाँ पे पहुँचने से पहले हमें कोन पे प्रेशर नहीं देना है। आप उस पे पॉइंट को क्लीन करें, देन जहाँ पे आपको लीफ बनानी है वहाँ पे कोन को रखें, पहले कोन की टिप को रखना है, देन फिर आपको जैसे स्टार्ट करना है उसके जस्ट सेकेंड पहले आपको आप वहाँ पे उस पे प्रेशर देना शुरू करना है। आप समझ पा रहे हैं मैं क्या कह रही हूँ? आप इस चीज़ को एक बार और सुन लें। जहाँ आपको टिप को बनाना मतलब लीफ डिज़ाइन को बनाना है वहाँ पे टिप को रखें, देन फिर वहाँ पे प्रेशर दें और जस्ट बना दें। बिल्कुल आपको वहाँ पे होल्ड नहीं करना है। अगर आप वहाँ पे होल्ड करते हैं तो वो डॉट ज़रूर आता है। तो एक बार आप ट्राई करें मेरे साथ, आप बिल्कुल आराम से जहाँ पे आपको लीफ बनानी है वहाँ पे आप अपने कोन को रखें और बिल्कुल पॉइंट को क्लीन करके रखना है, पॉइंट ख़राब नहीं होना चाहिए, Mehandi नहीं लगी होनी चाहिए उस पर, आपको वहाँ पे रखना है। देन वहाँ पे बिल्कुल लाइटली आपको प्रेशर देना है और स्टार्ट कर देना है, ठीक है। अगर आप प्रेशर ज़्यादा देंगे तो वहाँ पे डॉट आ जाएगा और जितना डॉट आपका आ रहा है उतना तो अपन को पॉइंट लगाना है, लाइन लेना है, पॉइंट लगाना है एंड स्प्रेड करना है। तो आप इस तरह से अगर करते हैं तो ये काफ़ी अच्छे से आपका लीफ का डिज़ाइन बन जाएगा। जहाँ मैं आपको बोल रही हूँ सीधी लाइन लेना है, वहाँ अगर बिना डॉट के आपकी लाइन बन गई है तो बेस्ट है। देन फिर आपको हल्का सा डॉट लगा के आपको उसको स्प्रेड कर देना है तो आपकी लीफ बन जाएगी। आपको वी डायरेक्शन में लीफ को रखना है, पहले एक डायरेक्शन को कंप्लीट करते हुए फिर दूसरे डायरेक्शन पे आपको लीफ को बनाना रहता है। आप देख सकते हैं मैं पहले एक डायरेक्शन को कंप्लीट कर रही हूँ, देन फिर दूसरे डायरेक्शन में लीफ के डिज़ाइन को बना रही हूँ। अगर आपको अभी भी लीफ बनाना नहीं आई है तो आप मेरे लीफ वाले जो चैप्टर को रीड कर सकते हैं। मैंने इन डिटेल आपको लीफ बनाना सिखाई है, बहुत अच्छे से मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करती हूँ। अगर फिर भी आपसे लीफ नहीं बन रही है तो आप ज़रूर मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं कोशिश करूँगी कि एक बार और आपके लिए लीफ वाला चैप्टर लेके आ सकूँ, क्योंकि अभी जो ट्रेंड में है वो लीफ के डिज़ाइन, कफ लीफ डिज़ाइन, इस तरह के डिज़ाइन ट्रेंड में है और ये हमें ज़रूर आना चाहिए। ये हमें बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करनी है ताकि हम जल्दी से जल्दी अपने क्लाइंट को फ्री कर सकें और अच्छे से अच्छा डिज़ाइन उन्हें बना के दे सकें। इस तरह से आपको बीच में जो बची हुई जगह है वहाँ पे डॉट लगा देना है। डॉट लगाएं या फिर चार डॉट लगाएं, ये टोटली आपकी चॉइस रहती है। इसमें आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपके जो डॉट लगे वो सेम साइज़ के लगने चाहिए। बस इस चीज़ को आप अगर लेके चलेंगे तो आपका डिज़ाइन काफ़ी सुंदर लगेगा। और लास्ट जो एंडिंग अच्छा काम है वो टिप्स लगाना है। अगर आप देख सकते हैं अभी ये डिज़ाइन कैसा लग रहा है और अगर मैं टिप्स लगा देती हूँ तो ये design कैसा लगने वाला है टोटली आपको ये पता चल जाएगी कि टिप्स लगाने से ही आपके जो design की है वो खूबसूरती उभर के दिखती है। तो हमें बिल्कुल मिस नहीं करना है टिप्स लगाना, बहुत आराम से हमें इन टिप्स को कंप्लीट करना है। हम अगर हाथ से लगाने जाते हैं तो हमारे हाथ से वो सीधी लाइन नहीं बन पाती जो हमें चाहिए और उसमें समय भी बहुत लगता है। तो इसलिए हमें टिप्स फिल करना है तो कोम से ही फटाफट फिल कर देना है ताकि आपको भी ऐसा बोरियत ना हो और आपका design भी बहुत अच्छे से कंप्लीट हो जाए। इस तरह से मैंने टिप्स कंप्लीट कर दिए हैं और देखिए लास्ट फाइनल लुक आपको कैसा लग रहा है।